गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं SANJANA MAM। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं TRANSFER_OF_PROPERTY का, यानी इमूवेबल प्रॉपर्टी। तो gyan_godavari YouTube Channel की तरफ से आपके लिए ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं, पेड ग्रुप भी आपके ज्वाइन होने लगे हैं। तो आप लोग पढ़िए और दूसरे लोगों को बताइए कि अब एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं और साथ-साथ अपनी तैयारी पे ध्यान देते रहिए और इस चैनल को शेयर भी करते रहिए। चलिए आते हैं हम लोग संपत्ति अंतरण अधिनियम का अधिनियम क्रमांक 4 यानी कि 1882 का ये अधिनियम संख्या बना हुआ है और 1 जुलाई 1882 को ये लागू हुआ। तो पिछले वाले टॉपिक में हमने देख लिया था कि TRANSFER_OF_PROPERTY में कितने चैप्टर हैं, कितने सेक्शन हैं और फर्स्ट चैप्टर कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, सेकंड कहाँ से कहाँ तक जा रहा है। तो हमने इसमें 5 तरीके की संपत्ति देखी थी, जिसमें हमने बताया था विक्रय, दूसरा बताया था हमने बंधक, तीसरा बताया था हमने पट्टा, चौथा बताया था हमने विनिमय और उसके बाद हमने आपको बताया था यानी कि इसमें गिफ्ट और ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ के आगे चले गए थे। तो इसमें हमने क्या-क्या देखा था, यानी कि हमने विक्रय देख लिया था जिसमें स्वामित्व का अंतरण होता है, वंस अ मॉर्गेज ऑलवेज अ मॉर्गेज हमने बंधक देखा था, तो बंधक में स्वामित्व का ट्रांसफर नहीं होता है। फिर हमने देखा था पट्टा, पट्टा क्या होता है, लीज, एक टाइम पीरियड जिसमें होता है। और उसके बाद हमने देखा था कि बिल ऑफ एक्सचेंज यानी कि विनिमय, और 122 में हमने देख लिया था यानी गिफ्ट। तो हम ये चीजें पढ़ के गए थे। अब हमें देखना है TRANSFER_OF_PROPERTY में जो डेफिनेशन क्लॉज है, निर्वचन खंड दिया गया है। ध्यान से मेरी बातों को सुनिए और उसको देखिए और आप अपने सामने बेयरेक्ट रखिए, क्योंकि इसकी जो भाषा है वो थोड़ी सी कठिन है, इसलिए आपको बेयर एक्ट में समझने में दिक्कत हो सकती है। ये वीडियो उन नए स्टूडेंट्स के लिए भी है जो कि प्रिपरेशन में अभी भी आए हैं, और ये उन लोगों के लिए भी है जो BIHAR JUDICIARY स्पेशल एग्जाम देने जा रहे हैं। ये वीडियो उनके लिए भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको यहाँ से कई क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो हमने उसको डिस्कशन कर लिया था कि 5 तरीके की प्रॉपर्टी है और प्रॉपर्टी का जो ट्रांसफर किया जा रहा है वो 2 तरीके से किया जा रहा है, यानी कि एक बाय एक्ट पक्षकारों के कार्य द्वारा और दूसरा जो ट्रांसफर किया जा रहा है विधि के प्रवर्तन द्वारा यानी बाय लॉ। तो पक्षकारों के कृत्य द्वारा जो काम द्वारा किया जा रहा है ट्रांसफर, तो स्थावर संपत्ति और जंगम संपत्ति दोनों की बात हम कर रहे थे। तो जो ट्रांसफर किया जा रहा है प्रॉपर्टी का वो 2 तरीके से होता है, यानी कि या तो पक्षकारों के कार्य द्वारा होगा या विधि के प्रवर्तन द्वारा हो रहा है। पक्षकारों के कार्य द्वारा हो रहा है तो कैसे करेंगे, या तो हम विक्रय कर देंगे प्रॉपर्टी को, या हम बंधक रख देंगे प्रॉपर्टी को, या हम प्रॉपर्टी का पट्टा कर देंगे, समझ में आ रहा है ना। और उसके बाद या हम क्या करेंगे, एक्सचेंज कर देंगे या हम गिफ्ट कर देंगे। हो गई ना पांच प्रॉपर्टी। तो पांचों प्रॉपर्टी का जो ट्रांसफर हो रहा है, तो कुछ प्रॉपर्टी ऐसी है जिसमें ओनरशिप चली जाती है और कुछ प्रॉपर्टी ऐसी है जिसमें ओनरशिप नहीं जाती है। जैसे गिफ्ट में ओनरशिप का ट्रांसफर हो जाता है, यानी कि अगर कोई भी वस्तु किसी को गिफ्ट की जा रही है, चाहे इमूवेबल प्रॉपर्टी है या मूवेबल प्रॉपर्टी है, तो इसका मतलब आप उसमें पूरा स्वामित्व उसको सौंप दें, गिफ्ट का मतलब ये होता है। और अगर आप विक्रय कर रहे हैं तो पूरी तरीके से ओनरशिप छोड़ दें, तो यहाँ आपकी जो प्रॉपर्टी होगी इसमें आपका स्वामित्व का ट्रांसफर होता है, लेकिन पट्टा है, बंधक है, यहाँ पे आपका हित का ट्रांसफर होता है। हम चाहें तो अपनी प्रॉपर्टी को रिडीम करा सकते हैं, तो रिडेम्पशन का राइट होता है रिडीम अप फॉरक्लोजर डाउन, यानी कि रिडेम्पशन का जो राइट है वो ऐसा राइट होता है कि आप कभी भी अपनी प्रॉपर्टी को रिडीम करा सकते हैं। इसी तरीके से पट्टा होता है, पट्टे को आप रिन्यू तो करा सकते हैं, लेकिन पट्टे को आपको एक टाइम पीरियड है, या तो मंथ टू मंथ पट्टा होगा या ईयर टू ईयर पट्टा होगा। अगर मासानुमासी पट्टा होता है तो आपको एक महीने बाद उसको बताना पड़ेगा, और अगर ईयर टू ईयर होता है तो कृषि का आपका पट्टा है एक साल का, उसके बाद आपको बताना पड़ेगा, नहीं तो पट्टे को रिन्यू कराना पड़ेगा। अगर नहीं होता है तो आपका पट्टे का जो है पर्यावसान यानी समापन की दृष्टि से आपको आगे करना पड़ेगा। तो जहां पर हम देखते हैं कि प्रॉपर्टी का ट्रांसफर पांच तरीकों से, देखिए ध्यान से देखिएगा, ध्यान से पढ़िएगा, प्रॉपर्टी का ट्रांसफर पांच तरीके से किया जा रहा है। या तो आप विक्रय कर रहे हैं प्रॉपर्टी को, या तो आप बंधक रख रहे हैं, या आप उसका पट्टा कर रहे हैं, या विनिमय कर रहे हैं, या आप उसको प्रॉपर्टी को गिफ्ट कर रहे हैं। तो पांच तरीके से प्रॉपर्टी को आप ट्रांसफर कर सकते हैं। अब बात आती है कि हमें पढ़ना था डेफिनेशन क्लॉज, तो इसमें पहले हमने एक पहले वाले टॉपिक में हमने देख लिया था कि सेक्शन नंबर जो आप फाइव से पढ़ रहे हैं उसमें दो भाग दिए गए हैं, ध्यान से देखिए बेरेक्ट, उसमें ए पार्ट है और बी पार्ट है। जो सेक्शन नंबर फाइव से लेकर आपका फिफ्टी थ्री ए तक सीधा चला जाता है, कौन सी संपत्ति को ट्रांसफर किया जा सकता है, कौन सी संपत्ति को ट्रांसफर नहीं किया जा सकता है, ये सेक्शन नंबर फाइव में बता दिया है। तो आप देखिएगा कि उसमें दो पार्ट है, सेक्शन नंबर फाइव से लेकर थर्टी सेवन तक जा रहा है। तो ये इमूवेबल प्रॉपर्टी और मूवेबल प्रॉपर्टी, स्थावर संपत्ति और जंगम संपत्ति दोनों पे लागू हो रहा है। लेकिन सेक्शन नंबर थ्री एट से आप थर्टी एट से देखेंगे फिफ्टी थ्री ए तक, तो वो केवल केवल इमूवेबल प्रॉपर्टी पे जाएगा, मूवेबल प्रॉपर्टी पे नहीं जाएगा। अब हम बात करते हैं निर्वाचन खंड की। तो निर्वाचन खंड में हम आ जाते हैं कि 1 जुलाई अठारह को संपत्ति अंतरण अधिनियम लागू हुआ है और आज हम मोस्ट टॉपिक की बात करने वाले हैं, जो आपको बेयर एक्ट पढ़ने का तरीका देखना है कि बेयर एक्ट की भाषा कैसी होती है और इसको हमें कैसे पढ़ना है। तो सबसे पहले आ जाते हैं हम निर्वाचन खंड धारा तीन देख लीजिएगा। तो लिखा है स्थावर संपत्ति। अब क्वेश्चन पूछता पूछा जाता है कि संपत्ति अंतरण अधिनियम में संपत्ति की परिभाषा दी गई है। धारा तीन में, देखिए बताते जाइए, धारा तीन में, धारा पांच में, धारा छह में, इनमें से कोई नहीं। तो आप क्या बताएंगे? इनमें से कोई नहीं, क्योंकि संपत्ति की परिभाषा संपत्ति अंतरण अधिनियम में दी ही नहीं गई है। किसकी दी गई है? इमूवेबल प्रॉपर्टी, स्थावर संपत्ति की परिभाषा दी गई है, मूल प्रॉपर्टी की डेफिनेशन नहीं दी गई है। लेकिन ये डेफिनेशन नैरो डेफिनेशन है और एक तरीके से निगेटिव डेफिनेशन देखी गई है। जैसे कि हम लोग पढ़ते हैं आईपीसी का सेक्शन नंबर 378, जिसको कहा जाता है चोरी। तो चोरी किस संपत्ति की होती है? चोरी हमेशा जंगम संपत्ति की होती है, यानी चल संपत्ति की होती है, अचल संपत्ति की चोरी नहीं होती है। जिसमें हम धारा 22 देख लेते हैं आईपीसी की कि संपत्ति चल संपत्ति में क्या शामिल है। तो जब तक कोई जमीन से जकड़ी हुई चीज है, जैसे ही उसको अलग कर देते हैं वो चल संपत्ति में शामिल हो जाती है। तो सेक्शन नंबर थ्री में आप देखिए डेफिनेशन में स्थावर संपत्ति, तो खड़ी काष्ठ, उगती फसलें और घास इसमें शामिल नहीं है, क्योंकि क्या है ये, इसको काट के बाहर भी किया जा सकता है जब तक ये जकड़ी हुई है जमीन में, एज ए इमूवेबल प्रॉपर्टी, स्थावर संपत्ति। लेकिन इसको जैसे ही काट के बाहर कर दिया, ये चल संपत्ति में शामिल होती है। और जब कोई व्यक्ति किसी स्वामी की कंसेंट के बिना, उसकी सम्मति के बिना संपत्ति को ले जाता है, इस इरादे से उसका बेईमानी पूर्वक इरादा है, तो वो क्या करता है, चोरी की डेफिनेशन में आ जाता है। तो चोरी जो होती है वो केवल चल संपत्ति की होती है, अचल संपत्ति में नहीं होती है। इसका मतलब आप देखेंगे डेफिनेशन में सेक्शन नंबर थ्री में, तो डेफिनेशन में आप देखिएगा तो तीनों बातें बता दी गई हैं कि संपत्ति की परिभाषा नहीं दी गई है, इमूवेबल प्रॉपर्टी में शामिल है, खड़ी काष्ठ, उगती फसलें और घास इसमें शामिल नहीं है। इसका मतलब ये नैरो डेफिनेशन है। तो नहीं है क्योंकि इसको अलग किया जा सकता है, लेकिन जब तक वो जमीन से जकड़ी हुई है तो एज ए इमूवेबल प्रॉपर्टी है। जैसे दरवाजा आपका क्या है, जब तक जकड़ा हुआ है वो क्या है, ऐसा इमूवेबल प्रॉपर्टी है, यानी स्थावर संपत्ति में शामिल हो गया। तो जब कोई भी चल संपत्ति होती है तो वो चोरी का विषय बन गई, सब्जेक्ट ऑफ थेफ्ट। लेकिन अगर वो चोरी की वस्तु नहीं है, चल संपत्ति नहीं है, तो इसका मतलब आप उस पर क्या कर सकते हैं, आप उस पर पोजीशन कर सकते हैं, अतिचार कर सकते हैं। तो जहां पर ऐसी स्थिति होती है कि जब हम देखते हैं कि कोई भी प्रॉपर्टी को काट कर बाहर किया जा सकता है तो वो चल संपत्ति में शामिल हो जाता है। यही डेफिनेशन स्थावर संपत्ति की परिभाषा में लिखा है कि जब तक वो जकड़ी हुई है तब तक ऐसी इमूवेबल प्रॉपर्टी, देखिए सुनिए क्वेश्चन बताने वाली हूँ, इमूवेबल प्रॉपर्टी, लेकिन जैसे ही उसको काट के बाहर कर दिया वो मूवेबल प्रॉपर्टी बन गई। अब चलता हुआ सिनेमा घर कौन सी संपत्ति है? चल रहा है, स्थावर संपत्ति, इसके कई क्वेश्चन बनने वाले हैं। चलता हुआ पंखा स्थावर संपत्ति है, जैसे ही उसको आप बाहर निकाल लेंगे वो क्या बन जाएगा, वो चल संपत्ति बन जाएगा, चल संपत्ति नहीं रहेगा। तो जब तक कोई चीज जकड़ी हुई है वो क्या है, इमूवेबल प्रॉपर्टी है, मूवेबल प्रॉपर्टी नहीं है। खड़ा काष्ठ, जब तक पेड़ लगा हुआ है वो अचल संपत्ति में शामिल है, और जैसे ही उसको बाहर कर दिया जाता है वो चल संपत्ति में शामिल हो जाता है। तो इसमें आप देखेंगे 10 से 12 क्वेश्चन यहाँ पे हैं जो आपको मिलेंगे, जिसमें पूछा जाता है चलता हुआ सिनेमा घर, चलता हुआ फैन, ठीक, और उसमें आप पूछ लेंगे जैसे आपका आ जाता है मत्स्य पालन, कुक्कुट पालन, ये सब क्या है, किस संपत्ति में शामिल है, और जमीन में जकड़ा हुआ दरवाजा, ये किस संपत्ति में शामिल है। यहाँ से आपको कई चीजें मिल जाएंगी। बस एक बात आप ध्यान में रख लीजिएगा, जब तक वो जमीन से जकड़ा हुआ है वो अचल संपत्ति है, जैसे बाहर कर दिया वो चल संपत्ति में शामिल हो गया, यानी कि आपका यहाँ क्वेश्चन सही हो जाएगा। चलता हुआ पंखा चल रहा है जब तक क्या है, अचल संपत्ति है, जैसी बाहर कर देंगे वो चल संपत्ति में शामिल हो जाएगा। और हमेशा जो चोरी होती है वो चल संपत्ति की होती है, अचल संपत्ति की नहीं होती है। चलिए इस पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपको मैं बता चुकी हूँ। अब आते हैं नेक्स्ट में लिखित। तो लिखित का मतलब होता है, हम अभी पढ़ा के आए हैं आपको इंडियन एविडेंस एक्ट, जिसमें हमने क्या बताया, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस। तो लिखित कोई सब्सटेंस, कोई ऐसी ठोस पदार्थ जिस पे अंकों द्वारा, अक्षरों द्वारा, चिन्हों द्वारा, लेथोग्राफी, पैथोग्राफी लिख दिया है, या तो वो ओरल एविडेंस होगा या डॉक्यूमेंट्री एविडेंस होगा, ये हम पढ़ के आए हैं। तो लिखित में आलिखित शामिल है, यानी कि जब वक्त जरूरत पर काम आवे, इसका मतलब डॉक्यूमेंट्री एविडेंस। तो लिखित में शामिल होता है कि कोई जीवित व्यक्ति दूसरे जीवित व्यक्ति को कोई वसीयत लिख देता है और वो मरने के बाद प्रोवेल कर जाती है, यानी कि वो लिखित में शामिल हो गई। तो लिखित का मतलब आलिखित से संबंधित है, जिसको कहा जाता है विल. तो जहां पर कोई भी चीज लिखी गई है उसको शामिल कर दिया गया है कि कोई जीवित व्यक्ति किसी दूसरे जीवित व्यक्ति को कोई चीज लिखकर, कोई विषय पर लिखकर देता है, जिसको कहा जाता है वक्त जरूरत पर काम आवे। ए ने बी के नाम एक प्रॉपर्टी की और मरने से पहले उसे लिख दी है, और लिखने के बाद उसको बताया गया है कि मैंने तुम्हारे लिए प्रॉपर्टी लिखी है, लेकिन जब तक वो मर नहीं जाएगा जिसने प्रॉपर्टी लिखी है तब तक वो दूसरे व्यक्ति को उसको मिल नहीं सकती, क्योंकि ये प्रोवेल <coughs> कराना पड़ती है। अब बात आती है अनुप्रमाणित, जिसको कहा जाता है टेस्टोमनी। अनुप्रमाणित का मतलब होता है दो साक्षियों द्वारा या अधिक साक्षियों द्वारा किसी चीज को प्रमाणित कर देना। आपने देखा होगा ना, एक होता है कि किसी से अनुप्रमाणित करा दिया जाए, आप किसी को जानते हैं तो दो साक्षियों द्वारा या दो से अधिक साक्षियों द्वारा उसको प्रमाणित करा देना, यानी कि वो अनुप्रमाणित की श्रेणी में आ जाता है, उसको बताया जाता है कि ये गवाह बन गए हैं, साक्षी बन गए हैं। तो इंडियन एविडेंस एक्ट में साक्षियों की संख्या कोई निर्धारित नहीं की गई। ध्यान दीजिएगा, इंडियन एविडेंस एक्ट में साक्षियों की संख्या कोई निर्धारित नहीं की गई है, लेकिन TRANSFER OF PROPERTY में दो या दो से अधिक साक्षी हो सकते हैं। तो अनुप्रमाणित का मतलब होता है जब आप कोई फॉर्म पहले सबमिट, अब तो खैर ऑनलाइन हो गया सब कुछ, तो आप क्या करते हैं, दो साक्षियों गवाहों को लेके आइए। जैसे मुस्लिम वालों में क्या होता है, जब मैरिज कराई जाती है तो उसमें सुन्नी और शिया में साक्षियों की आवश्यकता पड़ सकती है, दो साक्षी तीन साक्षी जो भी हो उसमें साक्ष्य देना पड़ता है। तो यानी कि वो साक्षी होना चाहिए जिसको कहा जाता है अनुप्रमाणित। प्रमाणित कर दिया है, मैं उन्हें जानता हूँ। जैसे कहीं किराए का कमरा लेते हैं तो क्या कहा जाता है कि आप किसी का बताइए कि वो आपको कोई व्यक्ति जानता है, उसका आप सिग्नेचर ला के दीजिए, आप उसका कोई I card ला के दीजिए। तो इसका मतलब एक तरीके से नोटिफाइड करा दीजिए कि वो व्यक्ति आपको जानता है। तो दो या दो से अधिक व्यक्ति साक्षी के रूप में जानते हैं कि मैं उस व्यक्ति को जानता हूं, यही होता है अनुप्रमाणित। तो अब बात आती है रजिस्ट्रीकृत। रजिस्ट्रीकृत जो कि हम पढ़ के आए हैं, रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 का अधिनियम है, जिसमें सीधा सीधा बता दिया गया है कि कोई भी, जैसे आप वसीयत कराते हैं तो वो भी आपको रजिस्ट्रेशन उसका कराना पड़ेगा, और हिंदू मैरिज एक्ट में विवाह होता है वो भी आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। तो जो भी रजिस्ट्रेशन होंगे वो उन्नीस सौ 1908 के अधिनियम द्वारा आपको रजिस्टर्ड उसको कराना पड़ेगा। अब बात आती है भूबद्ध। तो भूबद्ध का क्या मतलब होता है? जो जमीन से जुड़ी हुई वस्तुएं हैं, जो हम पढ़ के आए हैं, खड़ी काष्ठ, उगती फसलें, घास, तो जो भी जुड़ी हुई हैं वो आ जाती हैं भूबद्ध में। और नेक्स्ट हम पढ़ेंगे सूचना। अब इसके लिए आप लोग आगे पढ़ते रहिए, समझते रहिए और इस चैनल को आप आगे बढ़ाइए, सब्सक्राइब करिए और लोगों को इस बात के लिए बताइए कि आप तैयारी करें। धन्यवाद।